नमस्कार दोस्तों स्वागे था आपका हमारे यूट्यूब चैनल इंडियन गवर्मेंट जोब्स में केविनेट सेक्ट्रेट गवर्मेंट ऑफ इंडिया यानि मंत्री मंडल सचिवाले की वर्ति निकली है जिसमें डिप्टी फिल्ड ओफिशर के 29 पद है जिसका इसकी क्लोजिंग डेट रहेगी 21 नमबर 2019 तो इन्होंने यहां पोस्ट का जो नाम दिया है वो है डिप्टी फिल्ड ओफिशर जीडी क्लासिफिकेशन के बारे में इन्होंने ग्रूप बी की फोस्ट है नोन गज्टिड है और टोटल वेकेंशिज के बारे में इन्होंने दिया तो वो 29 वेकेंशिज है लेंगवेज वाइज डिस्टिबीउशन इनका जो वेकेंशिज का किया हुआ है तो इन्होंने पे यानि शेलरी के बारे में इन्होंने दिया है तो शेलरी आपको 4,900 रुपे जो फिक्स की है जो इनका पे मैट्रिक्स लेवल जो है वो साथ ह और यह जो है इसके allowance वगरार वो government के जो भी नियम होंगे उनके अनुसार आपको दिये जाएंगे जो age के बारे में eligibility जो conditions है उसमें age के बारे में नहीं होने कहा है कि आपकी age जो है वो 18 से 30 साल के बीच में होनी चाहिए और जो यह age जो count करी जाएगी वो 12 नुवंबर 2019 के अनुसार ही आपकी age count की जाएगी और जो education qualification के बारे में नहीं यहां bachelor degree recognize universities या institute से होनी चाहिए उसकी वेनों ने bachelor degree की जो date वो की है वो 12 नुवंबर 2019 के अनुसार ही उसकी भी count की जाएगी तो इन्होंने यहां category के बारे में और age relaxation जो है उसके बारे में यहां दिया है तो इन्होंने यहां code category और age relaxation के बारे में इस परकार दिया है तो code नुबर एक में नोने general candidate की age relaxation के बारे में इन्होंने general candidate को कोई age mate relaxation नहीं है code नुबर दो में इन्होंने SCST candidate को रखा है जिनके लिए 5 साल की age में इन्होंने छूट दी है code नुबर 3 में इन्होंने OVC candidate लिए है जिनके लिए 3 साल की छूट रहेगी code नुबर 4 में इन्होंने central जो government employee है उनके लिए 5 साल age में relaxation दी है तो code नुबर 5 में एक सर्विस्मेन है जो उनके लिए तीन साल की एज में रिलेक्सेशन दी है तो इन्होंने यह लिखा है थ्री एर आफ्टर डिडेक्शन ओफ दा मिल्ट्री सर्विस तो कोड नमबर छे में एक सर्विसमें एड़ ओवी सी यदि एक सर्विसमें ओवी सी कटेगरी जे विलोम करता है तो उसके लिए 6 साल की एज में रिलेक्सेशन रहेगी तो कोड नमबर 7 में इन्होंने एक सर्विसमें और एड़ एसीस्ट केंडिडेट जो है एक सर्विसमें के साथ जो एसीस्ट कटेगरी से विलोम करते हैं उनके लिए 8 साल एज में रिलेक्सेशन रहेगी तो code नमबर आठ में उन्होंने central जो government employee है central government employee के साथ में यदि candidate OBC category से विलोम करता है तो उसके लिए 5 साल जो central government employee की जो relaxation होगी वो 5 साल और शाथ में OBC category के लिए जो relaxation रहेगी वो 3 साल तो total मिला गए 8 साल आपको relaxation दी जाएगी code नमबर 9 में इन्होंने central government employee and S.E.S.T. candidate के लिए 5 पलस 5 यानि 10 साल गी यज में relaxation रहेगी तो इन्होंने यहाँ जो examination के बारे में जो process है जो आपका selection process जो है वो written examination, computer proficiency test और interview तो इन्होंने written examination में preliminary examination objective MCQ type जो है तो उसमें इन्होंने English जो comprehension वो 50 नमबर का आएगा General awareness का 50 नमबर और General intelligence and reasoning ability का जो आपसे test लिया जाएगा वो 50 marks का होगा quantitative aptitude जो है 50 marks है तो इसके लिए आपके लिए time duration जो रहेगी वो दो गंटे है और maximum जो marks है वो 200 नमबर है तो main written जो examination conventional objective MCQ जो है वो paper 1 में conventional में English essay 25 नमबर का और precious जो है 15 नमबर के letter जो writing का है जो 15 नमबर का रहेगा और comprehensive passage जो है वो 20 नमबर grammar इसमें 25 marks की या 25 नमबर की रहेगी और time duration जो आपका दो गंटे का रहेगा और इसमें marks जो होंगे वो 100 नमबर रहेंगे तो इसमें paper जो second है उसमें objective और MCQ टाइप है तो इसमें quantitative quantitative ability जो है वो 2 गंटे रहेगी इसमें maximum जो marks है वो आपके show रहेंगे तो इसके बाद इन्होंने यहां रिटन एक्जामिनेशन में जो computer proficiency test है उसके बारे मैंनों नहीं यहां दिया है paper उसका जो आएगा उसमें MS Office जो word है उसमें objective और short answer type question आएंगे MS word window and writing of paragraph letter report यह आपके 25 नमबर के रहेंगे MS Excel में objective and short answer type question जो है वो MS Excel and make basis data entry and apply mathematical formula जो 15 नमर के आएंगे MS PowerPoint में objective and short answer short answer type question है वो MS PowerPoint and also to make presentation on any simple subject 10 नमर का यह रहेगा तो इसमें duration जो हो एक गंटा रहेगी और maximum जो marks है वो आपके 50 रहेंगे इंट्रिव्यू के बारे मैंनों नहीं यहां 40 नमर का इंट्रिव्यू बताया है तो इन्होंने इसमें जो आपकी जो तो उसमें in preliminary examination तो written examination इसमें दिया है इसमें जो आपका मीडियूम रहेगा वो इंग्लिश मीडियूम रहेगा तो इसके बारे मैंनों नहीं जो तो इसमें उन्होंने यहां candidates के लिए यहां special instruction दी है तो उसमें उन्होंने लिखा है form should be filled on English capital block letter only तो इसमें cable breaker ब्रेक्षरों से आपने English word के हिसाब से आपने आपका form फिल करना है और इसमें जो फॉर्मेट में भी photocopied type on A4 size paper candidates should use either black or blue ink for filling of the applications तो self-attested copy जो है वो age, education qualification, experience, working in a job, specialized field और caste category के जो है वो self-attested आपने document इसके साथ लगाने है और इसमें any cutting और overwriting वो इसमें मन्ने नहीं है यदि आपसे cutting या overwriting हो गई तो आपका form reject हो सकता है तो इसमें don't leave any column blank and complete application will be rejected इसलिए मैं सभी साथियों से अनुरोद करूँगा कि अपनी instruction जो है वो ध्यान से पढ़ें और उसके बाद ये अपना form fill करें तो अच्छी तरह से आपका form fill किया हुआ आपको एक नहीं जो दिलाने में साहता करेगा इसी के साथ YouTube चैनल में इतना ही latest update पाने के लिए हमारे YouTube चैनल में बने रहें और यदि आपको मेरा चैनल की वीडियो आपको पसंद आती है तो चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब और करें शेयर करें दन्यवाद